जी हाँ दोस्तों, ट्यूटोरियल नंबर टू में हम देखेंगे कि जो हमने प्रोडक्ट का ऐड किया हुआ था सेम उसी प्रोडक्ट को हम बारकोड कैसे प्रिंट करेंगे। जैसे वहां पे हमने ओपनिंग स्टॉक हमने लिया हुआ था टेन पीस, उस टेन पीस का हम बारकोड कैसे जनरेट करेंगे ये देखते हैं। सबसे पहले आप बारकोड प्रिंट ऑप्शन बटन पे आप क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन आता है सर्च बाय बारकोड। तो सर्च बाय बारकोड के माध्यम से भी आप सर्च कर सकते हैं, प्रोडक्ट नेम से भी सर्च कर सकते हैं, कैटेगरी मतलब ब्रांड के हिसाब से भी आप सर्च कर सकते हैं। तो अभी हम यहाँ पर प्रोडक्ट बारकोड से अब मैंने सर्च किया तो यहाँ पर नीचे उसके ड्रावर में वो प्रोडक्ट्स आ गए। जिस प्रोडक्ट को हमें बारकोड प्रिंट करना है उसका यहाँ पे टिक कर देना है। तो यहाँ पे आपको तीन ऑप्शंस अवेलेबल हैं। पहला ऑप्शन है नंबर ऑफ कॉपी, कि आपको कितने कॉपी बारकोड चाहिए, ऑप्शनल है, आप वहां पे एंट्री करके आप नंबर ऑफ कॉपी आप बारकोड ले सकते हैं। दूसरा ऑप्शन है यहाँ पे परचेज स्टॉक जनरेट बारकोड। जैसे आपकी रिक्वायरमेंट है कि मेरा एक बिल है जिसमें मैंने 500, 400, 300 प्रोडक्ट हमने जो कि परचेज किया हुआ है और एक एक प्रोडक्ट का 10-10, 15-15, 20-20 क्वांटिटी है, तो उसको एक साथ सबका बारकोड अगर आप लेना चाहते हैं आप माई बिलिंग पैड के जीएसटी Billing software में, यह एक एडवांस फीचर्स का सॉफ्टवेयर है, वो भी आपके रिक्वायरमेंट के अनुसार डेवलप किया गया। तीसरा जो ऑप्शन है आपका ओपनिंग स्टॉक जनरेट बारकोड यहां पर है। तो अगर आप जिस भी ऑप्शन का यूज करना चाहते हैं, जो भी आपको रिक्वायरमेंट है, चाहे आप कॉपी, चाहे आप परचेज स्टॉक और चाहे आप ओपनिंग स्टॉक को जनरेट करेंगे। ओपनिंग स्टॉक जनरेट करने का मतलब ये होता है कि आपके पास जितनी क्वांटिटी में है उतने पीस ओपनिंग स्टॉक में जितना आपने क्वांटिटी में डाला था उतना बारकोड जनरेट होके निकलेगा। ये देखिए, थोड़ा सा हम आपको जूम करके दिखा रहे हैं। यहाँ पे सबसे ऊपर आ गया टी शर्ट, नीचे आ गया उसका साइज, उसके ठीक बाजू में आ गया आपका एमआरपी, उसके नीचे क्या डिस्काउंट है वो आ गया। उसके ठीक नीचे अगर आप देखेंगे तो आपको डिस्प्ले हो रहा है आपका बारकोड, उसके बाद आपके फर्म या कंपनी का नेम आ जाए। दोस्तों, हम आपको बताना चाहेंगे कि जो ये बारकोड दिख रहा है ये आप अलग-अलग यूजर के हिसाब से आप मतलब डेवलप करा सकते हैं। जो भी आपकी रिक्वायरमेंट हो आप उसके हिसाब से इसको आप डेवलप करा सकते हैं।
और साथ में आप इसमें जो भी कंटेंट दिया गया है, जैसे टी शर्ट है नीचे होना चाहिए, जो प्रोडक्ट का नेम है, प्रोडक्ट का नेम बीच में होना चाहिए, एमआरपी बड़ा होना चाहिए, तो मतलब डिजाइन भी आप चेंज करा सकते हैं, मतलब डिजाइन भी चेंज करा सकते हैं। और साथ में आप इसकी साइज भी, जैसे two by one inch, two by two inch या फिर ईटीसी जो भी आपकी रिक्वायरमेंट हो, ए फोर में फोर्टी एट, ए फोर में आपको थर्टी सिक्स, ए फोर में फोर्टी, तो इस तरीके से आप जो भी रिक्वायरमेंट आपकी साइज की होगी वो साइज में बारकोड आप प्रिंट कर सकते हैं। वो भी आप अपने रिक्वायरमेंट कंटेंट के अनुसार। यहां पर आप देखेंगे नंबर ऑफ कॉपी आपको पता चल गया कि टेन की क्वांटिटी में है। तो दोनों का रोल बहुत जबरदस्त है कि आपको इसमें जितने बारकोड चाहिए उतना नंबर ऑफ कॉपी आप बारकोड निकालिए। यहां से ये देखिए नंबर ऑफ कॉपी बारकोड यहां से निकलता है। और यहां का मतलब है कि जितना आपने ओपनिंग स्टॉक में बारकोड लिया हुआ था उतना बारकोड यहां पे जनरेट करके देगा। एडवांस माई बिलिंग पैड के जीएसटी Billing software में इन सब कार्यों को आप इजी स्मार्ट तरीके से आप काम कर सकते हैं और अपने व्यापार की तरक्की करने में आसान हो सकता है। और अगर आप लाइव demo देखना चाहते हैं AnyDesk, TeamViewer, UltraViewer पर, तो आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे आप कांटेक्ट करिए, आपको लाइव demo आपको हम दिखाएंगे जिसमें आपके सारे डाउट्स को क्लियर करेंगे, एक एक डाउट्स को, ताकि आपके व्यापार में तरक्की की राह में कोई जो मतलब आपसे बन सकता है उतना कार्य करने की क्षमता आप करिए।